जय हिंद प्यारे साथियों, बात करने वाले हैं यूपी पुलिस में रेडियो विभाग में जो आपकी भर्ती निकली हुई थी असिस्टेंट ऑपरेटर और हेड ऑपरेटर और वर्कशॉप स्टाफ के बारे में। इसके बारे में मैं आप सभी को अपडेट देने वाला हूं कि कितने टोटल एप्लीकेशन फॉर्म भरे गए इस भर्ती के लिए और आपका एग्जाम कब कंडक्ट करवाया जाएगा, क्योंकि इसके बारे में ऑफिशियल अपडेट आ चुकी है। ऑथेंटिक जो बयान है वो यहाँ पे दे दिया गया है, स्टेटमेंट दे दिया गया है कि कब आपकी जो भर्ती की प्रक्रिया है वो शुरू हो जाएगी। तो पूरी वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आप सभी को पूरी जानकारी मिल पाए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि इन फ्यूचर आने वाली अपडेट के नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिलते रहें। साथ ही मैं आप सभी को बता दें, अगर आपने इस भर्ती के लिए अप्लाई किया तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में हमारे application study for dreams two point zero का लिंक दिया गया, वहां पे आप सभी को इस भर्ती के लिए मॉक टेस्ट मिल जाएंगे। तो मॉक टेस्ट लगा के आप अपनी तैयारी को और भी बेहतर बना सकते हैं। फटाफट से जाएं, एप्लीकेशन को डाउनलोड करके मॉक टेस्ट का बेनिफिट उठाएं। अब देखिए, यहाँ पे आप सभी को बता दें कि भर्ती बोर्ड की तरफ से बताया गया है और ये जो जानकारी मैं आप सभी को दे रहा हूँ नव भारत टाइम्स लखनऊ की तरफ से यहाँ पे आप सभी को अपडेट दे रहा हूँ। उनकी तरफ से आज के न्यूज़पेपर में प्रकाशित किया गया और बताया गया है कि आपकी जो भर्ती है इसके लिए टोटल जो एप्लीकेशन फॉर्म की संख्या है टोटल साढ़े चार लाख फॉर्म इसके लिए आए हैं। हालांकि अलग अलग भर्ती के लिए यानी कि तीन तरह की पोस्ट है, एक असिस्टेंट की हो गई, एक हेड की हो गई, एक वर्कशॉप स्टाफ की हो गई। इन सभी के लिए अलग अलग एप्लीकेशन फॉर्म की संख्या तो नहीं बताई गई है कि अलग अलग कितने एप्लीकेशन फॉर्म आए, वो अनुमानित ऑलरेडी हम वीडियो में आपको बता चुके हैं, लेकिन ये क्लियर कर दिया गया कि टोटल एप्लीकेशन फॉर्म की संख्या साढ़े चार लाख है। इसके बाद अगर हम बात करें कि यहाँ पे एग्जाम डेट के बारे में बताया गया, तो एग्जाम डेट के बारे में अगर यहाँ पे मैं बात करूँ तो आपका एग्जाम डेट संभव जो हो सकता है जून के अंतिम सप्ताह या जुलाई के प्रथम सप्ताह में आप सभी का एग्जाम कंडक्ट करवाया जा सकता है। इसके बारे में भी अपडेट दी गई है, जैसा कि स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। तो ये आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी अपडेट है कि जैसा कि मैंने लगातार मैं आप सभी को वीडियो में बता रहा था कि लगभग जून के लगभग आपकी जो भर्ती होगी वो स्टार्ट हो जाएगी, जून के लगभग आपका जो एग्जाम होगा वो कंडक्ट करवाया जाएगा। तो ये आप सभी के लिए एक बहुत ही अच्छी अपडेट है। जो भी लोग ने इसके लिए अप्लाई किया है वो सभी लोग अपनी तैयारी को और अच्छे से करें, क्योंकि आपके पास बहुत ज़्यादा समय नहीं है तैयारी करने के लिए। लगभग आप मान सकते हैं कि लगभग आपके पास लगभग तीन महीने हैं। इन तीन महीनों में आप जितनी अच्छे से तैयारी कर सकते हैं उतने अच्छे से तैयारी करिए। तो हमारी तरफ से आप सभी को वेरी बेस्ट ऑफ लक। और जैसा कि मैंने आप सभी को बताया, इसके लिए मॉक टेस्ट हमने तैयार किए हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आगे जो भी इससे भर्ती से संबंधित अपडेट होगी रेगुलर हमारे चैनल के माध्यम से आप सभी को मिलती रहेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें ताकि और भी लोग हमसे कनेक्ट हो पाएँ और आप सभी को रेगुलर हम अपडेट दे पाएँ। तो प्यारे साथियों, फिलहाल के लिए बस इतना ही, अगली वीडियो में मिलेंगे। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।